श्री गनेशा या नमाहा ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है चंदरमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंदरमा की स्तिती ले कर आती है और इस वज़े से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छाया बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में छटे भाव में रहेंगे इस दिन आप दूसरों की गल्तियों को नजर अंदाज करें आप इस समय में दूसरों की छोटी-छोटी परेशानी होती है तो उसे पूरे तरीके से नजर अंदाज करने की कोशिश करें इस तरीके से आप दिन का पूरा आनंद उठा सकते हैं बिजनेस करने वालों के लिए दिन अच्छा रहेगा लेकिन कहीं निवेश ना करें और पैसों का लेंद दिन करना नुकसान दाइक हो सक अगर काम में मन ना लगे तो परेशान ना हो क्योंकि आप सब कुछ संबाल लोगे आप काफी मेहनत करने वाली विक्ति है आप जैसे मेहनती लोगों को समस्याओं से बाहर निकलने के मार्ग मिल ही जाते है इस समय में अगर आप नया पार्टनर ढून रहे है तो आपको मिल सकता है दिन लवलाइप के लिए अच्छा रहेगा लेकिन किसी को प्रपोस करने के लिए ये समय ठीक नहीं है तो थोड़ा रुक जाना ही बेहतर रहेगा अपने पार्टनर से दूर ले जाने वाले रास्तों से आज आपको दूर ही रहना चाहिए तातकालिक आकरशन से पिर आपका मन भटक सकता है बाहरी दुनिया की तरफ ज्यादा किचाओ रहेगा लेकिन आपको अपनी पढ़ाई पर ही पूरा फोकस रखना है क्योंकि आपके जीवन में पढ़ाई सबसे महत्वपुर्ण है पढ़ाई का यही सही समय है बाकी चीजों के मौके जीवन में बार बार आने ही वाले है अगर आपके स्वास्त की बात करते हैं सेहत की बात करते हैं तो कमरदर्द या पईरों में दर्द की शिकायत रह सकती है सर्दी खासी होने की संभाव नहीं रहेगी चोटी मोटी समस्याय रह सकती है कोई चिंता करने वाली बात नहीं रहेगी के तो मंदिर जरूर जाए भगवान से प्रार्थना करे और एक रुपए का सिक्का गुल्लक में जरूर डाले इस समय में आपके लिए हरे रंग का इस्तिमाल करना अच्छा रहेगा और आपके लिए इस दिन पाच अंक लकी साबित हो सकता है दोस्तों ये राशी फल चंद्र दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तों सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तों व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ-उसाथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफल्ता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भागय को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते, इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है, जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है, जिसकी वज़े से हमें भारे नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं, अगर आप कही बाहर से आते हैं, और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते हैं, तो ये अशुब होता है, क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत क वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है, इससे उन्नती में बाधा आती है, इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जगय पर ठीक प्रकार से रखें, दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती हैं, कही से भी बाहर से आती है, कही भी जूते चपल फेक देते हैं, कही पर भी उतार देते हैं, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं, ये तो बहुत ही गलत है, साथ ही कुछ लोग जूते चपल उल्टे रख देते हैं, उस पर ध्यान नहीं देते लेकिन इन चीज़ों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है और जूते चपल हमारी जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते है दोस्तों ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूतरे रखे और उनको उनकी जगए पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाए, उस स्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है, तो बहुती अच्छी बात है, वहाँ पर उने रखे, साप सुत्रा रखे, जूते चप्पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे, को वो देखने में भी अच् फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी। साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है। हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं। और एक भी बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है। हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुत्री अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उसमीजे से मालक्षमी हम पर प्रसंद नहीं होती है हमारे घर में आने की संभावन बहुत जियादा पर ध्यान रखे हमारे घर की जो सीडिया होती है उनकी नीची की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाड़ू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़ चीड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीड़ों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दीन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकड़ी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकड़ी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तो शास्तर के अनुसार इससे सकारत्मक उरजा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उरजा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साफ सुतरा रखे कम से गम एक महिने में अपने घर के हर कोने की साफ सपाई जरूर करे दोस्तो मुख्य द्वार भी हमेशा साफ सुत्रा रखे मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साफ सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसे के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तो वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मॉर्थिया जो घर के मन्दिर में हैं बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मॉर्थिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उने भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटे नहीं कर पाते साफ नहीं रख प गटित होना शुरू हो जाता है, हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है, इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरुर करें, धन्यवाद।